नवस्कार मैं हूँ शुवानी विहारी नियूज में आपका स्वागत है खबरों की और बढ़ने से पहले एक निजर सुर्खियों पर पंचाइटी रास विभाग ने अपने सभी पदधार को से मांगा संपती का ब्योरा इस दिन से होगी विहार में अगनी वीरों के लिए बहाली परकरिया शुरू लालो यादब की तवियत में आई सुधार प्रधान मंतरी की विहार यात्रा होगी एतिहासे खालिक का कमाल शांदार जीत के साथ भारत में किया आगास अब चनिये बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओल विस्तार से पंचायती राज विभाग ने अपने सभी पदधार को से मांगा संपती का ब्योरा त्रियस्तरी पंचायती राज संस्थाओं में भी सभी पदधारकों को भी अपने चल और अचल संपती का व्योड़ा देना होगा इसके लिए पंचायती राज विभाग ने आदेश वियारी किया है कि 33 पंचायती राज संस्थाओं में सभी पदधारकों कुवित्य वर्ष के अंतिम तारीक 31 जुलाई को अपने संपती का व्योडा जिला के वेबसाइट पर अपलोड करना होगा पंचायती राज विभाग के मंतरी समराच चौथरी ने बताया कि पंचायती राज अधिनियम 2006 की धारा 170 के तहट 23 पंचायतों के सभी पदधारक और लोग सेवक को चल अचल संपती का व्योडा देनी की अनिवार्यता है 23 पंचायते के वैसी लोग सेवक जो वानशित व्योडा नहीं देंगे उनके विरुद पंचायती राज अधिनियम के सुसंगत धाराओं के अनुरूप कारवाई भी होगी इस दिन से होगी विहार में अगनी वीरो के लिए बहाली प्रकरिया शुरू अगनी पथ स्कीम पर हुए बवाल के बाद सरकार रेन इसमें काफी कुछ सुधार किया है इसके बाद अब अगनी पथ स्कीम के तहत अगनी वीरो की बहाली प्रकरिया शुरू होने जा रही है वैसे विहार वासी जिनकी उम्र 17 सी 23 वर्स के बीच है और वो अपना कुछ समय देश्य सेवा के लिए लगाना पसंद करते हैं तो उनके लिए अच्छी खबर है विहार में अगनी वीरो के लिए आविदन प्रकरिया संभावित आक्टुबर महिने में शुरू होने चा रह इससे जुरी वस्तरित जुरानकारी के लिए या ओनलाइन आवेदन करने के लिए ओफिसील वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर जरूर विजिट करें इन पाच जिलो में आज भारी बारिश किया शंका विहार में मौनसुन कमचोर पढ़ने से नियूंतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी देखी गई है चौदातर गया, औरंगाबाद, शेकपूरा, फार्विस गंज, कटिहार, नवादा, जमुई और मुजफरपुर के लोग उमस और गर्मी से लोग परेशान हैं हालांके इस बीच मौसम विभाग में पुर्वी चंपारन, पश्मी चंपारन, अर बारिया, किशन गंज, और सिता मटी में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है, वही राजधारी पटना में भी आंशिक बादल च्राय रहेंगे, यहां एक दो जग हो पर हलकी बारिश होनी के आसार हैं, अन्य जिलो में फिलाल बारिश की गतिविधी होनी की संभावना कम है, मौसम विभाग ने शुक्रवार को सिता मटी, बेतिया, मोतिहारी, किशन गंज और अररिया में एक दो जगों पर भारे बारिश के आसार जताए हैं, 11 जुलाई के बाद राज़े में मौनसुन संभन्धी गतिविधियां बढ़ने के आसार हैं, लालु परसाद यादव की तव्यत खड़ाब चल रही थी, कि इस बीच राबरी आवास में गिरने की वज़ा से उनके कंधे में फ्रैक्चर आ गया, इसके बाद इलाज के दोड़ान दवाओ के डोस बढ़ने से उनकी तव्यत और भी खड़ाब हो गई, हालांकि अब वो ठीक हैं, लालो यादव क पहले से काफी बेहतर नज़र आ रहे हैं, वहीं मीसा भारती ने तस्विर के साथ लिखा आप सब की दुआओं और एम्स दिल्ली की अच्छी चिकित सिये देख रेक से आदर नियस्ट्री लालो परसाज जी की तव्यत में काफी सुधार है, 14 जुलाई से इन रूटों पर चिलेगी छे जोड़ी स्पेशल ट्रेने, श्राबनी मेले पर रेलवे स्रधालू को सौगात देने चारी है, 14 जुलाई से शुरू होने चारे श्राबनी मेले के शुवअपसर पर भगवाद शिब के भगतों के लिए रेलवे ने विहार से ज्जाठखन जाने वाली रूट चिलेगी छे जोड़ी स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। और पटना जसी डेह पटना प्रती दिन चलेगी हालांकि ये संक्षित जानकारी है आप इससे जुड़े विस्त्रित जानकारी के लिए रेल्वे के अधिकारी की वेबसाइट पर एक बार जरूर विजिट करें हाई कट अफ के साथ इस दिन आएगा CET B8 2220 का रिजल्ट विहार में 6 जुलाई को हुई CET B8 सयुगत परवेश परिक्षा का आयोजन किया था जिसका रिजल्ट 30 जुलाई को जारी किया जाएगा परिक्षा में आय सवालों के अधार पर माना जा रहा है कि सरकारी कॉलेजों में कट अफ असी नंबरों से जादा आ सकती है वही पटना इनिवर्सिटी के भी दोनों कॉलेजों में बियर्ट में दाखली के लिए हाई कट अफ ही चाहिए होगी ये दोनों ही महिना आड़क्षिद बियर्ट कॉलेज है जिन में कट दो सो सीटे हैं आपको बता दे कि सीटी बियर्ट दोजरवाईस की सहुगत परिक्षा के लिए एक लाख क्यानवी हचार नो सो अवियर्थियों ने आउनलाइन आवेदन जमा किया था इसमें संतानवी हचार साथ सो अठाड़ महिला एवम चारानवी हजार दो सो ग्यार पूरुष अवियर्थी शामिल रहे है अमेरिका के इस कॉलेज में पढ़ेंगे विहार की ये महादलित शात्र राजधानी पटना के फुलवाडी शरीफ के महादलित शात्र अब अमेरिका में चाकर सिक्षा अग्रहन करेंगे मिली चान करके रुसार फुलवारी शरीफ में गुनपुरा गाउं के 17 वर्ष ये महादलित शातर प्रीम कुमार को अमेरिका के प्रतिस्चित लौफायट कॉलेज दौरा सनातक की डिगरी हासिल करनी के लिए 2.5 करोर रुपे की शातरवर्ती मिली है अमेरिका के प्रतिस्चित लौफायट कॉलेज ने शातर को शातरवर्ती के रूप में धाई करोर रुपे का अनुदान देनी की घोशना की है आपको बता दे के प्रेम कुमार के पिता जीतन मानशी मजदूरी करके अपने परिवार का भरन पोशन करते हैं वहीं इस घोशना के बाद पूरे गोनपुड़ा गाउं में खुशी का माहौल है प्रधान मंतरी की विहार यात्रा होगी एतिहासिक बिहार विधान सभा भवन के 100 साल पुड़ा होने पर श्रताब्दी वर्ष समाडों मनाया जा रहा है जिसके उत्खाटन समाडों में बिते वर्ष अधास्ट पती रामनात को विंद आये थे और अब विधान सभा भवन के शुताबदी समाडों में शुरिकत करने प्रधान मंत्री आ रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का बिहार आना इतिहासिक होने वाला है दरसल बिहार विधान सभा परिश्वर में बनेश्वुताब्दी अस्मृती इस्तंप काउध खाटन करनी के लिए 12 जुलाई को पर्धार मंत्री नरेंद्र मोधी पटना पहुँचेंगे और आपको बता दे कि विहार विधान सभा के इतिहास में नरेंद्र मोधी पहले प्रधान मंत्री होंगे जो किसी कारे करब में शामिल होंगे यह यात्रा एतिहासिक और यादगार होगी जो स्वर्ण अक्षरों में लिखी जाएगी बकरीद को लेकर सुरक्षा है तो तमाम सोशल मेडिया पर प्रशासन की रहेगी पैनी नजर मुस्लिम समूदाय कि सबसे बड़े तेवहारों में से एक बकरीद का तेवहार इसी महिने की दस्त तारीक को मनाया जाने वाला है ऐसे में विहार की पुलिस परशासन अलर्ट मोर पड़ा गई है तेवहार शान्ती से संपन्ध हो और इस बीच किसी भी तरह का कोई बवाल ना मचे इसके लिए पुलिस परशासन ने गली मुहला चौक चड़ाह सैथ सोशल मेडिया पर भी नजर रख रही है ताकि कोई भर प्रमुक शेहरों में वकरीद के दिन पुलिस बल की तैनाधी की जाएगी वहीं पटना समेत राज्य के विभिन शेहरों में सवेंदर श्रील इलाकों में पुलिस की सकती रहेगी इनोबेटिव और बेस्ट आइडिया दिने वाले शात्रों को किया जाएगा सम्मानित बिहार में ट्राइमस इंटरनेशनल की ओर से वर्ल्ड साइंस एक्जिवीशन दोजर वाइस के लिए थी मॉडल का ओनलाइन एक्जिवीशन और शोयन साश्वातकार 24 जुलाई को जित इसमें शात्रों में इनोबेटिव और बेस्ट आइडिया देने वालों को सम्मानित किया जाएगा एचुग शात्र शात्राएं वर्ल्ड साइंस एक्जिवीशन एड़ और जीमेल डॉट कॉम पर निवन्धन करा सकते हैं नगर निकायश उनाव में लग सकता है अभी भी दो महीने का वक्त विहार में अब जल्द ही निकायश उनाव होनी की संभावना है निर्वाचन आयोग ने इसकी तर्यारिया शुरू कर दी है इसके लिए मतदान केंद्रों का गठन किया जाड़ा है इसके बाद बोलिंग बुथो की लिस्ट 29 अगस्त तक जारी होनी की संभावना है इसके बाद चुना की घोशना भी कर दी जाएगी इसके बाद 14 अगस्त तक निर्वाचन आयोग की विबसाइट पर बुथो के अपडेटेट सुची और वोटर लिस्ट भी जारी की जाएगी इसके बाद फिर से मज़दान केंद्रू का अनुमोदन किया जाएगा आखिर में 29 अगस्त को पोलिंग बुथो की फाइनल लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी बंधुआ मज़दूरों के पुनरवास को लेकर मंत्री जिवेश मिश्रा का एहम उंदर देश स्रम संसाधन विभाग का कार्याले अब ऑफिस में तब्दील होगा आपको बता दे कि मंत्री जिवेश कुमार की अधिक्षता में स्रम संसाधन विभाग की समिक्षा बैठक गुरुवार को हुई इस बैठक में मंत्री जिवेश में स्राद्रोरा सभी अधिकारियों को विभागी कार्याले को पुर्णतर ऑफिस में परिवर्तित कर सह समय सभी कामगारों को लाव दिये जानी के लिए निर्देश दिया गया है। मंत्राले का कार्याभार जोती राधित सिंधिया को देने के बाद जोब भी हार लोटे तो मेडिया ने उन्हें उन से कई सवाल किये। इस बीच उन्होंने कहा कि वो जड्यू को मजबूत करने के दिश्वा में काम करेंगे, युवाओं को पार्टी से जोडेंगे, युवाओं को ट्रेनिंग देकर उन्हीं रोजगार के लिए सक्षम बनाएंगे। आरसेपी सिंग ने कहा कि नितिश कुमार की नेतरीतु में जड्यू को और आगे ले जाने का काम करेंगे, उन्होंने आगे कहा कि वो एक सीधे साधे आदमी है और हमेशा सीधे चलते हैं, उनकी किसी से कोई नाराज की नहीं है, तथा जड्यू को मजबूत बनाने में उनकी म हतपुर्ण भूमी का रही है, हार्दिक का कमाल शांदार जीद के साथ भारत ने किया आगाज, भारत ये टीम ने इंगलेंड के खिलाफ टी ट्वेंटी आई सिरीज का आगाज धमाकेदार जीद के साथ की है, गुरुवार को साउथ हैम्चन में खेले गए तीन मैचों के स सिरीज के पहले, टी ट्वेंटी आई मुकाबले में भारत ने इंगलेंड को पचास रनों से हडा दिया, भारत की इस जीद की कहानी लिखी है, स्टार ओल राउंजर हार्दी पांटिया ने, जिन्होंने बल्ले और गिंद दोनों से बहतरीन परदर्शन किया, इस ओल राउ बार फिर से बढ़ोतरी देखी गई है, हेल्थ मिनस्ट्री दोरा जारी किये गए, आज वियानी शुक्रवार को ताजा अपटेट के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटों में 18,815 नए कोविज मामले सामने आये हैं, 15,899 लोग ठीक भी हुए हैं, वहें संकर्वन से 38 9,6% है, लगातार बठरे मामलों को देखती हुए सरकार भी अलर्ट है, इसके लिए कोरोना की जाच और राष्ट व्यापी टीका करन अभियान तेजी से चलाया जा रहा है, राष्ट व्यापी टीका करन अभियान के तहत अब तक के 198.5 एकरो टीके की खुडाक दी जा आमूद कुमार, संजीत कुमार सिंग्स, शंकर मुख्या, सलिम भाई, मुहमद नौशाद, रंजीत मिश्रा, सतीश कुमार, इसके साथ है बढ़ते हैं आज के सवाल योड़, आज का सवाल है कि अगर आपको मौका मिलता है तो क्या आप भी अगनी वीरो की तरह देश जवा में अपने जीवन का चार साल देना पसंद करेंगे अपना जवा हमें कॉमेंट सेक्शन में लिकर ज़रू बताएं आज के लिए इतना ही धन्यवाद